हाई गाईज तो वीडियो स्टार्ट हो रहा है फाइफ अन्यूजेवल यानि की अजीबों गरीव वहां से जिनको देखकर आपके होस उड़ जाएंगे तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है प्लीज हमारे चैनल नजाकत को सब्सक्राइब किजी हो नहीं सकता बल्कि हो चुका है अमेरिका के एक एरका स्पेस टेक्नोलोजी कमपनी ने ऐसा बोर्ड तयार किया है जो अलादिन की कार्पेट की तरह ही काम करता है जिस पर खड़े होकर आप कहीं भी ट्रैवल कर सकते हैं और इस बोर्ड का नाम है एरका बोर्ड इसमें 36 पारफोल फेंस लगाये गए हैं जो कि उसको डाने में इसकी सहेता करती हैं दोस्तो अरका बोर्ड अभी टेस्टिंग फेज में है लेकिन कमपनी का कहना है कि जल्द ही इसे मार्किट में सेल करने के लिए लौंच किया जाएगा दोस्तो इस वीकल को बनाया गया है फिलिपियन की कमपनी एच्टियो टेकनोलोजी नी ये आट और इकसा जैसा दिखने वाला वीकल जमीन के साथ-साथ पानी में भी बड़ी आसानी से चल सकता है इसमें 200 कुब एक सेंटीमेटर की गैस इंजिन लगाये गई हैं जो कि इसको 13 हार्स पाउर की ताकत देती हैं जमीन पर इसकी मैकसिमम स्पीड 60 किलोमेटर पर आवर है और पानी में इसकी स्पीड 11 किलोमेटर पर आवर चलाई जा सकती है दोस्तो सडक पर ये वीकल 6 लोगों को बठा कर चलाई जा सकती है और पानी में सिर्फ 4 लोगों को बठा कर आसानी से चला जा सकता है और इसको चलाने के लिए आपको किसी भी तरह के ट्रेनिंग या स्पैसिल लाइसेंस की जरूत नहीं पड़ेगी सच बताओं दोस्तो मुझे तो यह रिक्सा बहुत ही अमेजिंग लगी जिसको हम बाड में भी इस्तेमाल करके लोगों की जान बचा सकती है इस वहान पर आपके क्या राए है हमें कमेंट करके जरूर बताए आगे दोस्तो आटो स्कूटर दोस्तो दिखने में तो यह आपको एक सुटकेस जैसा लग रहा होगा नेकिन यह है इसकी खास बात है जो उसको बाकी स्कूटर से अलग बनाती है यह एक फोल्डेबल स्कूटर है जिसमें धाई सो वार्ट की लिथियम इवोम वैटरिल लगाए गई है जिसको पांच घंटे तक चार्ज करने में 16 किलोमेटर की दूरी तैक कर सकते हैं जिसमें USB चार्जिंग पोर्ट के साथ साथ एड़ेस्टेबल सीट का फिचर भी मिला हुआ है इसको आप कभी भी कही बिले जा सकते हैं और इसको चलाने के लिए आपको सिर्फ 10 सेकिंड ही लगेंगे इसका वज़न 28 किलोग्राम है आगे दोस्तो स्प्रिंग विल स्कूटी दोस्तों इस स्कूटर को बनाया गया है वीट नाम के एक फेमस ब्लोगर ने जिसने बस अपने एंटर्टेन्मेंट के लिए अपनी स्कूटी के आगे के विल्स रिपलेस करके उसमें फालतो पड़े बाइक के रिंग में मेकैनिक से बोलकर कुछ स्प्रिंग अटेश करवा लिए और अपनी बोरिंग स्कूटी को एक मजेदार स्कूटी में तबदिल कर लिया गया अभी है रोज मर्रा की जिंदगी में कितना काम आएगी भै तो हमें नहीं पता लेकिन इस स्कूटी को चलाते वक्त कम से कम एक बार तो लोग मुड़कर जरूर देखेंगे आगे हैं दोस्तो डबलू स्कूटर दोस्तो इस स्केट बोर्ड को बनाने का मेन परपज बस इतना था कि कैसे आपको सोट डिस्टेंस कवर करा जासकी वह भी मजे करते हुई वैसे तो आपको यह स्कूटर नोर्मल स्केट बोर्ड जैसा देखाई दे रहा होगा जैसे कि बाके स्केट बोर्ड में चार छोटे वेल्स लगे होती हैं इसमें सिरफ तीन वेल्स लगे हुए हैं पर जो बात इसको नूर्मल से स्कैट बोर्ड से अलग दिखाती है भै यह है कि इसको आप उपनी कमर पर बांतर कहीं भी किसी विवक्त ले जा सकती हैं और इसे आसानी से खोल कर इस्तेमाल कर सकती हैं दोस्तों आपको यह विडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताए और आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दे और सेर करके हमें स्पोर्ट जरूर करे ताकि ऐसे हैं विडियो में अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद